परशुपालग भाईयों नमस्कार आप सभी का हमारी यूट्यूब चैनल में स्वागत है और आज हम यादो डेरी फार्म की गाय की वीडियो लेकर फिर आपके साथ आपके बीच में उपलब्द हुए हैं तो जो लोग नए हैं हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया कर ल लुकोर सभी की रहीं एक काई ब्च्चा दीवी है और यों से ब्च्क यादि से बॉल नंत देरेगा है नमसकार भी है पुछ कहना चाहें متवूंशान में अमेल कि आज हमारे पास दिन मंगलवार 27 अगस 2024 जे चल लाई इस समय को करते हैं आज हमारे पास गाय आचुकी है लंसम आज गाय आई है 15 उसमें से आज जो गाड़ी आई तुसमें एक गाय वाली बच्चा दी हुई है और बाकी गाय बच्चा देने वाली है कुछ गाय पहले की भ वीडियो वह आगे बंजिए कि बारित हो रही थी इसमें आ नहीं पाई हां बर्तमान में बारित हो रही है देख सकते हैं और गाली गाय भी हमारी कल तक आ जाएगी अच्छा जी तो चलिए सीधे जानकारी देते हैं विया यह गाय अभी तीन दिन हो गया तीन से चार दिन मां टंटन बच्या है अच्छा देखो जिए बच्छडी बहुत बेतरीन तयार है अर मोसम जहलने वाली गाय है कितना दूद करेंगी अब हम तो आपको 22 दूद हमारे इसाथ देना चाहिए आप अपने अंदाज से ले लिजिए लमसा में बीस लीटर प्लस दूद करेंगी अच्छा बच्छा दी बच्छे के पास जाती है जाती है और इसका अडर क्वाल्टी देखिए पहले इसे बहुत जाएए देखिए जो गाय में क्वाल से भी सूरा सकते हैं कि बहुत बढ़िया तो आएए आप आएए गाय की क्वालिटी तो बहुत बेतरीन है थोड़ा सा दूबली है लेकिन इस तरह की गाय ऐसे ही रहती है तब यह कहीं कहीं देखने को मिलती है तो रेट भी बता दीजिए इसका 75,000 रुपे बच्छिया इस और बाकमार देख लीजिए चाहे मसीन से दूद निकाले चाहे वैसे दूद निकाले यह यह बात तो सही कहा आपने ठीक है चले अगली काय दिखाते हैं फर्स टाइमर में बच्छिडी एचप में है एचप और ABS मिक्स में है अच्छा जी आत में बच्छिया अब दात में हीरी बच्छिया है मला भी दात में मात देखो ऐसे क्वाल्टी की का होती है इसे हर दिसे ब्रीड भी तयार करेंगे तो आप्छा तीमेंट लैंगे तो अच्छा बेड़ल भी तयार करते दो-ते हाँ रखने वाली बच्छिया है बहुत सही कहा आपने क्या फूल एच्ट मे और देखिए बहुत यह बढ़ी बहुत सुन्दर तयार है एसी असी बच्छिया कभी-कभी देखने को मिलती है और चोटे मुह की अच्छी क्वाल्टी की गाहे देखिए मूह देखिए इसका अच्छी क्या कर देगी यह दूद अगर सही खिलाई प्ले अपने ब्रीड के हिसाथ दूद करेगी तो लंसम 25 लीटर प्लस करेगी पच्छिस तोड़ा देख भाल कम करें तो 20-22 लीटर हमेंसा दूद करेंगी आप क्या बोल कर देंगे पर सब्सक्राइब कर देंगे क्योंकि दो तीन लीटर ज्यादा दूद दे उनको खुसी हो जाए बहुत सही बात है और गाय की क्वाल्टी देखिए ऐसे बैट जाए देखिए बच्छी अभी फंच टाइमर में 17 महीना का कोई नि सब्सक्राइब कर देखिए बनावाट कैसी है अब उदंत बचिया है अगरे दो दात में होगी तब और हाइट बढ़ेगी कीमत भी बता दीजिए फिर कीमत इसकी पचासी हजार रुपे है पचासी हजार रुपे है तो बहुत ही शांदार है और पार्टिसन आडर में है द अब इसी गाए में सब अच्छिया नहीं मिलती है विरीड की तो गाए सभी लोग बेशते हैं कुल्क क्वाल्टी होना चाहिए फर्स्ट टाइमर में हो उदंत हो हर क्वाल्टी की गाए अलग-अलग होती है अब इसी गाए कहीं हो लेंगे तो एक दस एक पंद्रह है तो हम थोड़ा पार कर वाली गाहना तब पंजाब की गाहना तब आकठर रहते हो रानी दीजिए चोड़ी चोड़ी चोड़ीजिए ये जिश्या दात में अच्छा और अडर क्वाल्टी देखिए अडर क्वाल्टी तो बेहत्रीन तैयार है सबाले नहीं सबल रही है देख सकते हैं गाय भी तो तोफा है जैसे फोटू में देखते हैं लोग गाय उसी इसाफ से गाय है अभी बच्चा देने में समय है इसमें अच्छा कितना टाइम लेगी भी है अब हमारे इसाफ तहाकत्वर गाय है ना अडर कॉल्टी की अच्छी लोग तो 40 लीटर प्लस बताते हैं मुलं 30 लीटर बताके देंगे आप एक दफा गाय ले जाए तब देखिया गाय की क्वाइटी और एक दफा जाएगी तो संबंध बन जाएगा यह समझे यह गाय अगर जाती है किसी किसान भाई के घर पर या दो बारा वो बताएगा कि म इसी गाय लाके दो हमको वाट जाएगी क्वाइटी देखिया थन भाट देखिया पहला में अब दो दात में बचिया है कितना आपके हिसाब से कर देगी हमारे सबी लोग तो 35 लीटर बताएगे मुझे 30 लीटर मान के ले जाएगे 30 लीटर बचिया देगी 15-15 लीटर प्लस क्योंति प्सकी है कैनी कभी हम झीबलक का लिटो को घटोडनी जाएगे i Bear Chantar रिफ्यों होने 502 चाहर और कम हो जाएगा अधर क्वालिटी में बहुत अच्छी निकले बहुत ही बढ़ी शांदार है पसुधन बहुत ही सुन्दर है अगर कोई पसुपालक भाई ले जाता है तो दर्वाजे पर माधेगा तो गजब कल अगर किसी बजार में जाते हैं तब ऐसी गाह एरंगे तो एकाद भी मिलेगी वह भी मिली भी नहीं सकती है इतनी अच्छी प क्या बात है आप तो आप एकदम नगीना छांट के लाए हैं और अभी गाली गाया आएगी हमारी रात में अच्छी एकदम इस्टेंडर ही गाया रही है दात इधर खोल के दिखो देखो दो दात बताने वाला दात नहीं उसका भी दो दात दिखाते थोड़ा मूजोर गाह है काकत वर गाहे अभी बच्चा देदेगी तभी दूद दात देखाने में और बच्छिया देखे पहले क्वाल्टी देखिए इसकी बहुत दूबरी क्या नसल कहीं जाएगी भी है इसको यह सब ब्रीडिंग वाली गाहे जो दूद देने वाली है 30 लीटर पर 30 लीटर ऐस ब्लेक है मसीन से चाहे दूद निकाले चाहे वैसे दूद निकाले कोई दिक्कत कोई परेशानी ने बिट्टे से दूद निकालने वाली गाहे जिसको कहते हैं बात तो सही कहा आप बहुत भी बढ़िया लाज जबाब एकदम कितना दूद कर देगी भी आप 27-28 किलो अच्छा और इसी बच्चिया कहीं कहीं मिलती है यह सब ड्रीडिंग की आए देखा दीजे तीनों की विर्कुल कीमत बता दीजिए कीमत इसकी 90,000 रुपे लिए और मान सम्मान आपका रखा जाए कोई दिक्कत कोई परेशानी एक दफा हमसे आई है बात करी हमारा डेरी फ मतरले दिक्कत होगी बदल भी देंगे अब ऐसा नहीं कि आप बिमार हो जाए कोई दिक्कत हो जाए अगर दूदशसानाँ में कम निकली तुम बदलब देंगे आपने बता दैप 8 लुट बद़ दर कोई बाद नहीं बहुत बड़ीया इसके बारे में बता YE बात आचा हाईट इसकी सारी गाय से उची है यह अब जब बिरिट की गाहिए लेंगे अच्छा टाइम की तमया है को बैच्ळ करने में एक हपता का समैंएं एक हपती का समय समय अच्छा और यह जि還 कि बहुत ही कुण्सूरत चेहरा इस गाय का लसको सब्सक्राइब में दूद्ध देने वाली घाए हां जो सभी लोग कोताते हैं हमारी कि अburg अभी कॉ Freedom लेंगे तब दूद देगी कराश बेड में और अभी एक हफ्ता लेगी बच्चा करने में एक हफ्ता से कुछ ज्यादा ले सकती भी एक हफ्ते मान लो आप दस दिन आट दिन दस दिन साथ दिने से ले लिए लटके आती थोड़ा थनों सूख जाता है अब यह कवल अच्छी लगें क्योंकि आज ही लटके आई हैं तो थोड़ा खिचाव में रहती हैं जी इसलिए अब दो दिन ये बैठेंगी नहाएंगी दोएंगी तब अच्छी लगेंगी तब अच्छी लगेंगी ठीक है बांदो बया तो लाइए भी तो क्या दूद कर देगी कुछ अंदाज बताएंगे अब यहां से हम लाएं हो तो बता रहा था इसकी मादे रहे थे 30 लीटर अच्छा बूल यह हमारे हिसाफ से 22 लीटर दूद करेगी अच्छा इधर है हां ठीक है सफेद के बगल में बाधना था कोई दिकत नहीं अच्छा तो रेट बता दीजिए भी रेट इसका नब्वे हजार रुपय है नब्वे हजार कम हो जाएगा और मान सम्मान फूल लगए यूटूब चैनल के मादन से आते दो चार हजार पांच हजार कम हो आई राठी वाहर निक्समें इस पहले गाय देखे और पैर की चोटी जोटे पैर कि बैठकडार का गा है डर को अधर जी जिसे कहते हैं सब्सक्राइब अ बैठकडार है बहुत ही बढ़िया है तो टाइम को है या चार नाथ है सिकंट टाइमर में इसे बैठ जाएगे अच जी चार दांत में सिकेंड टाइम और बच्चा करने का समय लगवग आठ से दस दिन ले लेगी अच्छा तो क्या दूध कर देगी विजया है यह 20-22 किलो दूध करेगी 20-22 किलो 20-22 किलो ठीक है और रेट क्या मांग रहे हैं रेट फाइनल इसका 80,000 रुपे पड़ेगा 80,000 और कम जादा हो जाएगा है लेकिन चोटे पहर की टाइम कितना लेगी है कुछ अंदाज दिन ले लेगी अभी बच्चा देने में समय जब यह पुरा थन बाल लेगी तब बच्चा करेगी जेखो यह बाट के को लाट कि ठीक है भी है चलिए इसके बाद किस गाय का नंबर है हैं यह उत्कर देंट में हैं अच्छा इसके बच्चा देने में अंद्स में और दकान हो रही है चार से ची हो लोग ले देते हैं अच्छी गाय बहुत क्वाल्टी दार गाये बिरकुल ग्रास में है बहुत शांदार पौड़ा चलाओ भी चलाओ चैरा भी देख सकते हैं बहुत ही बेतरीन है और गाय भी सांदार है अभी थन बहुत बनाएगी अभी दस दिन का समय दस बारा दिन का देखिए लाइए टाइम इसमें है ठीक है ले आएए वियां तो इसकी क्या डिमांड है वियां यह आपको 75,000 रुपय मिल जाएगी पचा 75,000 रुपय कीमत पही ने बताया इस गया का और दूसरे वियांत में 50,000 वियांत ओर भाइगी है तुछ आ बहुत मजबूत पैर की चोटे कद काठी में लेकिन बाड़ी की बनाऊट बहुत ही अच्छी इसमें भी दस दिन का समय है अच्छा क्वालिटी देखे बहुत बनाएगे भी बहुत बनाएगी समय रहता है तो कम अच्छी लगते गाए क्योंकि आज ही लत्किया यह गाइगा का कियमत इसका है इसकी कीमत है 80,000 रुपर च्छ पॉल को इसमें अलग है क्या बीशिक अभी दाम ज़्यादा इसका लग रहा है अब क्योंकि थन नहीं बनाइब आथक ज्ञादा लग रहा है जब धन बनाएगी तो एक लाक पार वाली घाए अभी एक थन बनाने में समय सम देखिए पहले इसका आडर क्वाल्टी जो बोलते दूद देने वाली 17-18 किलो सभी लोग बता देते हैं हमारी 15-16 किलो दूद करेगी इसमें भी बच्चा देने में समय है दस दिन लेगी दस आठ दिन मान लो बहुत अच्छी गाय बहुत चोटे पैर की घर पे रखने के लिए बहुत अच्छी गाये नसल क्या कहीं जाएगी इसको भी साहीवाल से क्राश ब्रिड बोलने जाएगे साहीवाल जर्सिक रास अच्छा यह हर मोसम ठंडी गर्मी बर्ता और बच्चा चलिए दूसरे ब्याद में है चार दाथ बढ़ियां अच्छी गाय है अमिद भीया बता रहे हैं और चोटे किसानों के लिए बहुत बेतरी इन गाय कीमत क्या मांग रहे हैं इसकी 50,000 रुपे लगें पचास चास कब हो जाएगा और कम हो जाएगा हजार दो हजार और हमारी गाय कल तक आजाएंगी हमारे नंबर पर संपर करके आ सकते कहीं के लिए बिहार हो गया गोरगपुर दिवरिया बिहार कहीं इ जाएगा डाक्टरी बन जाएगी कहीं के लिए आप सहेंगे गाली मिल जाएगी कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं निदे को पर संपर करके आ सकते हैं तो इस तरह से आप लोगों ने देखा अमीद भीया ने अपनी गाय दिखाया जो भी गाय आई हैं गाय ऐसा नहीं का पर नहीं है कम से कम पांच गाय डेरी फारम पर और उपलब्द हैं तो पशुपालग भाईयों अगर किसी को गाय लेना है तो ऐसी गाय जैसा कि आप लोगों ने अभी देखा बहुत ही बेहतरीन गाय और और आडर क्वाल्टी बहुत बढ़ियां ब्रीड में अच्छी गाय आज डेरी फारम पर उपलब्द हैं और थन तो आप देखी रहें कैसे कैसे बना हुआ है बहुत ही बढ़ियां शांदार और यह आज ही आई हैं अगर कोई पसुपालक भाई लेना चाहता है तो डेरी फारम पर आ सकते हैं और इस तरह पर आज ही वीडियो पढ़ चुकी है अहां तो थीक है तो इस तरह से है तो बने रहें पूरी वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद पसुपालक भाईयों और फिर हम अगली वीडियो में मिलेंगे तब तक के लिए जय जमान जय किसान